हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाने वाली चटपटे और मज़ेदार से नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे आप जिसे आप छः से सात दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए मिनटों में बन जाने वाले इस मज़ेदार से नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाएँगे हम मटर से। तो यहाँ पर हमने एक कप मटर ली है। मटर को सबसे पहले हम बॉयल करेंगे। तो यहाँ पर पानी गर्म होने के लिए हमने रख दिया था। गर्म पानी में मटर को हम डाल देंगे और इसे तीन से चार मिनट के लिए उबाल लेंगे जब तक कि मटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। जब तक मटर उबल रही है तब तक दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने कॉर्नफ्लेक्स लिया है, तो इसे हम मिक्सी में डालकर दरदरा पीस लेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लेक्स ना हो तो इसकी जगह आप चिप्स का यूज कर सकते हैं या बारीक वाली जो सूजी होती है उसका भी यूज आप कर सकते हैं। तो ये देखिए कॉर्नफ्लेक्स को हमने पीस लिया है और इधर मटर भी हमारी सॉफ्ट हो गई है। तो चलिए देखते हैं। तो ये देखिए बहुत आसानी से मटर हाथ से दब रही है। तो इसे स्टेनर पर ही हम छोड़ देंगे जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। और यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। आलूओं को हमने छील लिया है। अब इन्हें हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेते हैं। आप इन्हें हाथों से मैश करके भी ले सकते हैं। तो आलू जो आप लीजिएगा वो बिल्कुल ठंडा लीजिएगा। यहाँ पर हमारा आलू गर्म है, हम थोड़ा सा जल्दी में ये बना रहे थे इसलिए आलू पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ है, पर आप जब बनाइए तो आलू बिल्कुल ठंडा लीजिएगा। तो दोनों आलूओं को हमने ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हम जो मटर बॉईल करके रखी थी उसको भी हम डाल देते हैं। दो हरी मिर्च को बारीक काट कर डाल देंगे। अगर आप प्याज खाते हो तो आप इसमें प्याज भी डाल सकते हैं। साथ में कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। आधा इंच अदरक का टुकड़ा है, इसको भी हम ग्रेट करके डाल देते हैं। आप इसकी जगह अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं, पर अदरक और हरी मिर्च जब आप फ्रेश डालेंगे तो उसका टेस्ट नाश्ते में बहुत बढ़िया आएगा। साथ में यहाँ पर आधा नींबू का रस भी हम निचोड़ देते हैं। अगर आपके पास नींबू ना हो तो इसकी जगह आप एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल दीजिएगा। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे तो एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तीखा कम खाते हो तो मिर्च कम डालिएगा। एक छोटी चम्मच चाट मसाला इसमें डालेंगे जो कि नाश्ते को बहुत ही चटपटा बनाएगा। और अब इसमें नमक डालेंगे तो नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा। और एक चीज़ की स्लाइस को भी तोड़कर हम इसमें डाल देते हैं। आप इसकी जगह चीज़ के जो क्यूब आते हैं उन्हें भी ग्रेट करके डाल सकते हैं, पर प्रोसेस चीज़ का यूज़ कीजिएगा, मोज़रेला चीज़ इसमें आप मत डालिएगा। और अगर आपके पास चीज़ ना हो तो आप बिना चीज़ के भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। बस अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और जो मटर है उनको थोड़ा-थोड़ा सा हम फोड़ते जाएंगे। तो कुछ मटर हम साबुत इसमें छोड़ेंगे और कुछ हाथों से ही मैश कर देंगे। तो ये देखिए अच्छे से सभी चीज़ों को हमने मिक्स कर दिया है।
और अब बाइंडिंग के लिए इसमें हम डालेंगे सूजी। तो यहाँ पर हमने पाँच चम्मच सूजी ली है। तो थोड़ी थोड़ी करके सूजी इसमें डालते जाएँगे और अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। आप सूजी की जगह चावल के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी बैटर थोड़ा सा गीला लग रहा है तो बची हुई सूजी भी इसमें हम डाल देते हैं और एक बार वापस से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो तकरीबन पाँच चम्मच सूजी इसमें हमने डाल दी है। और चलिए तो अब इसका नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो हाथों पर तेल लगाएँगे, नींबू के आकार का छोटा सा गोला लेंगे, हथेलियों से उसे गोल करते हुए चिकना करेंगे और हल्का सा इसे प्रेस देते हुए टिकिया का शेप दे देंगे। ये देखिए, साइड से इसे हल्का सा दबाते हुए गोल कर देंगे। तो ये देखिए, एक टिकिया बनकर तैयार हो गई और जो कॉर्नफ्लेक्स हमने पीस कर रखा था उसमें इसे अच्छे से कोट कर देंगे। तो इसी तरह से पहले हम सारी टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो एक टिकिया हम आपको और बनाकर दिखाते हैं। थोड़ा सा नींबू के आकार का गोला लेंगे, हथेलियों से चिकना करते हुए इसे गोल करेंगे और हल्का सा प्रेस देते हुए इसे कटलेट का शेप दे देंगे और कॉर्नफ्लेक्स में इसे कोट कर देंगे। तो सारा नाश्ता इस तरह से बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से आप इस नाश्ते को बनाकर पाँच से छः दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब आपको खाना हो तो सिर्फ पाँच मिनट में इन्हें तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। तो पैन में एक चम्मच हम तेल डालेंगे। तेल को पूरे पैन पर अच्छे से फैला लेते हैं और अब इसमें हम एक एक करके अपने मटर और आलू के कटलेट को डाल देंगे। तो एक बार में पैन में जितने कटलेट आते हैं उतने आप डाल दीजिए और उसके बाद गैस की फ्लेम मीडियम कर दीजिएगा और मीडियम फ्लेम पर इन्हें हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो धीरे से इन्हें पलट लेते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया इन पर कलर आ चुका है। तो दूसरी साइड से भी इन्हें हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो मटर और आलू दोनों हमने उबले हुए लिए हैं, तो इन्हें फ्राई होने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। तो कॉर्नफ्लेक्स की वजह से ये बहुत ही ज़्यादा ऊपर से क्रिस्पी हो गए हैं और अंदर से ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं। तो दूसरी साइड भी पलट कर इनको हम देख लेते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आया है। तो दोनों साइड से ये नाश्ता बहुत अच्छे से सिक चुका है और सिर्फ एक चम्मच तेल में ये नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो गया। तो चलिए अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। आप इन्हें बच्चों के बर्थडे या छोटी-मोटी घर में पार्टी हो तो आप इन्हें स्नैक्स की तरह इसे सर्व कर सकते हैं। तो बाकी के कटलेट भी इसी तेल में हम शैलो फ्राई कर लेते हैं। तो ये लीजिए हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया और आज इसे हमने टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ये कितने क्रिस्पी बने हैं ये भी हम आपको दिखाते हैं।
तो सुनिए आपने आवाज़, तोड़कर भी हम आपको दिखाते हैं। ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से उतने ही ज़्यादा सॉफ्ट और मज़ेदार। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.